गाइज लोग देखते हैं ना गाइज कि जन्नत कहाँ है, सारे लोग ढूंढते हैं, बट गाइज जन्नत सामने है गाइज। देखो यार मतलब क्या सीन है ना, ये जन्नत से कम का सीन नहीं है गाइज। सो फाइनली गाइज आज सुबह हो चुकी है और आज अपन लोग जा रहे हैं भाई सरोवर देखने के लिए, और फिर आज का व्यू भी काफ़ी अच्छा है तो देखेंगे गाइज। सो फाइनली गाइज यहाँ का व्यू देखो ना, गुरुद्वारा का काफ़ी गजब का व्यू है गाइज, मतलब कुछ ही बोलो इतना तगड़ा व्यू। सो फाइनली गाइज ये देखो ये सरोवर है, और फिर यहाँ पे कुछ दीवार में कुछ लिखा हुआ भी रहता है, उसको फॉलो करके स्नान करो तो सही होता है गाइज। ये अपना भाई दरबार है जिसको बोलते हैं दर्द निरोधक दरवाजा, ऐसा बोलते हैं। तो यहाँ पे जो भी दर्द वर्द होता है सारा कुछ इसमें सटाने से सही होता है। सो हेलो यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। और फिर जैसा कि देख रहे हो गाइज कि अभी अपन लोग स्टेशन पे है, तो मैं आप लोग को बता दूं गाइज कि आज अपन लोग manali के लिए निकले थे और फिर manali अपन लोग पहुंच चुके हैं। बोले तो manali नहीं, ये पठानकोट कैंट का स्टेशन है। तो स्टेशन का व्यू कुछ ऐसा है। तो यहाँ से अभी मेरे को बाहर अपनी ऑटो खड़ी है, बट टैक्सी खड़ी है, वहाँ पे जानी है अपने को, और फिर वहाँ पे अपने को ना टैक्सी में बैठनी है और फिर दस घंटे का जर्नी सफ़र करनी है गाइज। सो फाइनली गाइज यहाँ पे देख लो ये पठानकोट कैंट का सीढ़ी है, और फिर सीढ़ी पे भाई काफ़ी अच्छा अच्छा कुछ लिखा हुआ है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, भाई काफ़ी मैसेज दिया हुआ है। तो गाइज सारे लोग जो भी देख रहे हो इस वीडियो को यार प्लीज़ यार फॉलो करो इस मैसेज को, क्योंकि देखो स्टेशन समय बहुमूल्य है, इसका सब सदुपयोग करें। मतलब काफ़ी अच्छा अच्छा फैक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, तो सारे लोग यूज करो यार, पढ़ो यार, जो भी पूरा पढ़ना वो वीडियो को भाई पॉज कर लो और फिर पढ़ो। और फिर यहाँ पे देखो गाइस काफ़ी सारे चिड़िया लोग हैं, मतलब यहाँ पे ना जो सीन हो रहा है ना काफ़ी मस्त लग रहा है भाई इसका आवाज़ चिड़िया का। तो हम लोगों ने देखा यार सारा कुछ मैसेज पढ़ लिया, चिड़िया भी देख लिया। तो अभी आप लोगों को मैं स्टेशन दिखाता हूँ किस टाइप का स्टेशन है यहाँ पे गाइस। सो फाइनली गाइस देख लो कुछ इस प्रकार स्टेशन है। तो भाई मैं कुछ नहीं बोलूँगा अभी, क्योंकि यहाँ पे एस्केलेटर होता है वो गाइस काम नहीं कर रहा था, तो मेरा मम्मी का पैर में प्रॉब्लम है, तो इसी कारण से हम लोग कसोल भी जा रहे हैं। तो भाई यहाँ पे तो कुछ हुआ ही नहीं भाई, सीढ़ी वीढ़ी काम नहीं कर रहा। सो फाइनली गाइस ये देखो अभी अपन लोग आ चुके हैं कार में, यही टैक्सी है अपना। और फिर इसका गाइस मतलब कल बारिश हुई ना, इधर काफ़ी ज़्यादा बारिश होती है, तो बारिश के कारण इन्होंने अपना ग्लास साफ नहीं किया। तो गाइस कुछ व्यू है इस प्रकार का है, मतलब गंदा गंदा ही दिख रहा है, बट चलो कोई बात नहीं यार, थोड़ा सा सफ़र करते हैं और फिर देखते हैं गाइस क्या सीन होता है।
बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है।
सो फाइनली गाइस काफ़ी अच्छा लग रहा है। सो, चलो कोई बात नहीं गाइस।
सो फाइनली गाइस ये व्यू देख लो ना, ये व्यू ना काफ़ी मेरे को अच्छा लग रहा है। लाइक बोले तो इतना अच्छा व्यू है ना, इसको तुम सोच नहीं सकते हो, इस प्रकार का व्यू लग रहा है। तो देख लो कुछ इस प्रकार का व्यू, सामने के साइड जो व्यू है ना, मतलब पहाड़ के ऊपर ऊपर ही घर दिख रहा है, पहाड़ के नीचे तो मेरे को घर दिख ही नहीं रहा है गाइस। और अपने को थोड़ा भूख भी लगी है तो अभी अपन लोग चलते हैं। सो फाइनली गाइस अपन लोग आ चुके हैं पंजाबी रसोई पे और फिर यहाँ पे अपन लोग यार लंच करेंगे। जैसा कि देख सकते हो ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर सारा कुछ यहाँ पे शो कर रहा है। तो अपने को यहाँ पे डिनर करनी है। और फिर गाइस यहाँ का व्यू भी तब तक देख लो भाई, डिनर करने से पहले, डिनर नहीं मतलब लंच बोल सकते हो, लंच करने से पहले ये व्यू देख लो यार, मतलब काफ़ी तगड़ा व्यू है। और फिर यहाँ पे कुछ इस प्रकार से नीचे से बाउंड्री दिया गया ना कि ऊपर से कोई जानवर नीचे ना आ पाए और नीचे आने के बाद कुछ नुकसान किसी को ना पहुँचा पाए या फिर जानवर को कोई नुकसान ना हो, इसके लिए बाउंड्री दे दिया गया है। सो भाई मतलब सीन तो यहाँ का काफ़ी अच्छा है। तब तक आप लोग सीन देखो गाइज, क्या सीन है, आप लोग कमेंट करके बताना कैसा सीन लग रहा है आप लोग को गाइज।
हर चीज खास है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी, ऐसी जीत अब चाहे।
सो फाइनली गाइस अभी अपन लोग आ चुके हैं और अब अपन लोग खाना खाने का तैयारी करते हैं, क्योंकि देखो काफ़ी ज़्यादा व्यू आप लोगों ने देख लिया। व्यू आप लोगों को कैसा लगा ये भी कमेंट करके बताना। और फिर देख लो यार ये पंजाबी पंजाबी रसोई, अभी अपन लोग अंदर का भी व्यू दिखा देते हैं गाइस, कुछ इस प्रकार का व्यू है। जैसा कि देख लो मैं एंट्री कर रहा हूँ। और फिर ये टेबल चेयर भाई मतलब ये काफ़ी साफ सुथरा है, तो यहाँ पे आके सारे लोग खा सकते हो यार, अगर रेट आप लोग को पसंद आए तो। सो फाइनली गाइस आप लोगों को मेन्यू का रेट दिखा रहा हूँ, ये देखो कुछ रेट इस प्रकार का है। बट हाँ जिसको अगर काफ़ी महंगी है, बट हाँ अगर आप लोगों को अच्छी लगे, संतुष्टि मिले कि हाँ इतना में हम लोग खा सकते हैं अच्छे तरीके से, तो आप लोग ज़रूर से यहाँ पे आओ भाई। कसोल अभी यहाँ से करीब बोले तो छः घंटे का और डिस्टेंस है, तो भाई छः घंटे का रास्ता तय करने से पहले भाई खाना ही पड़ेगा तुम्हें, क्योंकि रास्ता कुछ ऐसा है ना, सोच नहीं सकते हो गाइज। सो फाइनली गाइस ये देखो टनल भाई, मतलब हम लोगों ने लंच किया ना, उसके बाद करीब दो तीन घंटे बाद हम लोग घाटी बहुत बहुत मतलब इधर उधर मोड़ होता है ना, कभी जलेबी जलेबी देखे हो ना, उस तरीके का मोड़ होता है गाइस। तो वैसे आते आते करीब बहुत टाइम लगा। तो अभी काफ़ी टाइम के बाद यहाँ पे मेरे को टनल दिखा गाइस। टनल मतलब इतना मस्त टनल है ना, पहाड़ को बीच से काट के कोई टनल बनाना गाइस, मतलब खुद में सोच लो यार किस तरीके तक का मतलब काम करना पड़ता होगा। तो ऐसा ऐसा बहुत सारी टनल से और बन रही है, अभी दो तीन टनल और है और फिर अभी बन भी रही है। तो आने वाले समय में यार काफ़ी अच्छा रोड मिल जाएगा यार बे यहाँ पे manali में आने के लिए, कसोल में आने के लिए। तो चलो गाइस इसका व्यू भी देख लिया यार, काफ़ी अच्छा लग रहा है। सो फाइनली गाइस अभी अपन लोग भाई टनल से आगे आ चुके थे, काफ़ी टाइम आगे। और फिर जन्नत देखो गाइस, देखो लोग बोलते हैं ना भाई जन्नत कहाँ है, भाई हमने देखा ना जन्नत यहाँ है। क्योंकि जब ये सीन देखते हैं ना गाइस तो मेरे को यार काफ़ी ज़्यादा ऐसा बोलते हैं। मेरे मेरे को इतना ज़्यादा खुशी मिल रहा है ना यार कि ये जन्नत का सीन यार, मतलब काश मैं यहाँ पे बस जाता गाइज, क्योंकि यहाँ पे जो लोग रहते हैं ना हिमाचल प्रदेश के लोग, वो काफ़ी दिल के काफ़ी अच्छे होते हैं और फिर काफ़ी अच्छे लोग होते हैं और काफ़ी अच्छा इन्वायरमेंट में भी रह भी रहे होंगे गाइज ये लोग। सो फाइनली गाइज ये देखो हम लोग अभी टाइम हो रहा है आठ बज रहा है रात का, और फिर हम लोग अभी अभी पहुंचे भाई कसोल में। और फिर यहाँ का गुरुद्वारा और फिर यहाँ का व्यू देखो गाइज। मैं अभी पार्किंग में खड़ा हूँ और फिर पार्किंग से व्यू ले रहा हूँ। ये देखो भाई ऊपर सिर्फ और सिर्फ पहाड़ ही है, वो manali का पहाड़ है। और देखो राइट साइड में दिखाऊंगा इधर तोस का पहाड़ है गाइज, मतलब इतना मस्त है ना गाइस, सोच नहीं सकते हो यार। तोस का व्यू भी काफ़ी अच्छा है, बट हम लोग आज तोस नहीं जाएंगे, अभी हम लोग कसोल का ही वीडियो बनाएंगे, जो कि मैं जिसके कारण मैं आया हूँ तोस कसोल। तो अभी कसोल का ही वीडियो बनाएंगे और फिर आप लोगों को कुछ इंटरेस्टिंग बातें बताएंगे। सो फाइनली गाइस ये देखो अभी हम लोग ऊपर से नीचे उतरे और फिर सामने की साइड ये देखो भाई, मतलब गुरुद्वारा के आगे का गेट है। यहाँ से देखो यार पानी, ठंडे ठंडे पानी इधर से क्रॉस करती है, मतलब दिल को छू जाती है गाइज। और इस तरीके का फॉग टाइप का आता है ना, तुम सोच नहीं सकते हो। अभी देखना यहाँ पे ये देखो फॉग, ये उधर गर्म पानी है और फिर ये इधर ठंडा, मतलब एक साइड गर्म एक साइड ठंडा। खुद सोच लो यार क्या इतिहास रहा होगा यहाँ का। तो भाई ये देखो काफ़ी अच्छा है ना फॉग, भाई मेरे को तो दिल खुश कर दिया लिटरली बोलो तो। तो चलो अभी अपन लोग होटल जाते हैं और फिर डायरेक्ट से कल अपन लोग मिलते हैं, नहीं थोड़ी देर बाद ही आके दिखाते हैं गाइज। सो फाइनली गाइज अभी अपन लोग होटल मिल चुका है हमें और अभी हम लोग होटल से बाहर निकले और फिर आप लोग को गाइज मतलब यहाँ का जैसा कि मैंने बताया था ना, कुछ ऐसा स्थल है जहाँ से आप लोग को रोग भी सही हो सकता है और फिर काफ़ी कुछ सही होता है। तो सबसे पहले मैं आपको दर्द निवारक दरवाज़ा दिखाऊंगा, जहाँ पे आप लोग शरीर में कहीं भी दर्द हो ना, उस दरवाजे में टच करने से भाई तुम्हारा सारा दर्द मिट जाती है, ऐसा मैंने सुना है, बट आज हम लोग ट्राई करने वाले हैं। तो चलो चलते हैं गाइस। फाइनली गाइस ये देखो ये क्या सीन है यार, डॉगी, मतलब यहाँ का डॉगी को देखोगे ना गाइस तो बोलोगे यार मतलब क्या डॉगी है यार, मतलब ये डॉगियाँ नहीं लगेगी, कुत्ते नहीं लगेंगे, ये लोग देखने से ही लगेंगे शेर। और फिर रात का व्यू है तो गाइस देख लो अंदर का व्यू कुछ इस प्रकार है। बाहर इतना ठंड है ना गाइस, इतना ठंड है ना कि तुम अगर टी शर्ट या फिर स्वेटर भी पहन के आए हो ना तो कांप जाओगे। जब तक कि दो तीन जैकेट, एक जैकेट और स्वेटर ये सब नहीं पहनोगे ना तो कांप जाओगे गाइज। तो इसी कारण से जो भी आना ना वो अच्छे तरीके से यार कपड़े अपने पैक वैक अच्छे तरीके से करके आना, क्योंकि यहाँ पे ठंड काफ़ी ज़्यादा है, जितना तुम सोच नहीं सकते हो ना उतना ठंड है गाइज। तो चलो गाइज अभी हम लोग लेके चलते हैं आपको भाई दर्द निवारक दरवाज़ा के पास। सो फाइनली गाइज अभी अपन लोग जा रहे हैं दर्द निवारक दरवाज़ा के पास। इससे पहले अपन लोग जूते खोल लिए थे और इधर की साइड से देखो मतलब सामने की साइड कुछ दिख ही नहीं रहा है।
यहाँ पे जो इतनी सारी फॉग आती है ना, जैसे एक तरफ ठंडा पानी है दूसरी तरफ दूसरी तरफ गर्म, तो गर्म पानी के कारण ना वहाँ से जो वेपर निकलती है ना वही पास आती है गाइस, इसी कारण ऐसा मतलब फॉग टाइप का लग रहा है। तो अंदर बाहर तो भाई काफ़ी ठंड है और अंदर आओ तो काफ़ी गर्म है, मतलब इतना रिलैक्स मिलेगी ना तुम्हें, सोच नहीं सकते हो। तो चलो मैं इस इस, इस स्थान का आप लोगों को कुछ व्याख्या कर देता हूँ गाइज, बोले तो बता देता हूँ। तो इस स्थान का व्याख्या ये है गाइज कि यहाँ पे भाई ग्यारह साल पहले एक पंजाबी थे, गुरु थे, उन्होंने साधना किया था ग्यारह साल तक। तो उनको शंकर जी ने वरदान दिया था, कुछ आशीर्वाद दिया था। तो काफ़ी टाइम तक यहाँ पर ये देखो गाइज, फाइनली मैं पहले मैं ये बता देता हूँ, ये दर्द निवारक दरवाज़ा है गाइज। और फिर इसमें जो भी दर्द वर्द है ना वो इस दरवाजे में सटाओगे ना, जहाँ पे भी दर्द है वहाँ पे इसको सटाओगे तो दर्द सही हो जाएगा। जैसा कि मेरी मम्मी भी अभी टेस्ट कर रही है भाई होता है या नहीं होता। मैंने तो सटा लिया बट मेरा थोड़ा बहुत रिलैक्स लग रहा है, बट हाँ ये तो मन का भ्रम भी होता है, बट मेरे को पता नहीं। और ये देखो ये गुफा, ये केव है ना। तो अब इन गुरु के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ गाइस गुरु को। ये देखो भाई अभी मैं अंदर आ चुका हूँ, अभी देखना भाई, ये देखो गुरु जी किधर गए, ये गुरु जी हैं गाइस, देख लो। सो, इन्होंने ग्यारह साल तपस्या किया शंकर भगवान का और फिर इनको शंकर भगवान ने काफ़ी सारा आशीर्वाद दिया था। तो भाई कुछ टाइम बाद, काफ़ी टाइम तक यहाँ पे कोई मतलब मंदिर ये सब कुछ नहीं बना था। तो पंजाबी लोगों ने देखा कोई मंदिर नहीं बना, हमारा गुरु का यहाँ पे साधना हुआ था, तो इसीलिए उन्होंने यार यहाँ पे गुरुद्वारा बना दिया और साथ ही मंदिर भी बाजू में, मतलब गुरुद्वारा मंदिर दोनों एक है यहाँ पे। तो भाई सिख और हिंदू दोनों पूजा यहाँ पे करते हैं, कोई दोनों भेदभाव नहीं होता। तो सारे लोग मिलजुल के यहाँ पे रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, पूजा करते हैं और फिर सारे लोग साथ में ही नहाते हैं। तो अभी चलो बस इतना ही, और अभी अपन लोग जाते हैं होटल वापस, खाना वाना खा के फिर कल सुबह डायरेक्ट मिलते हैं गाइस। सो फाइनली गाइस सुबह हो चुकी है और फिर सुबह का व्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। सो अभी आप लोगों को यार सुबह का व्यू मैं दिखाता हूँ गाइस, और अभी आप लोगों को ना मैं सरोवर दिखाऊंगा, जैसा कि कल रात मैंने आप लोगों को दिखाया था दर्द निवारक दरवाज़ा, वैसे ही आज अपन लोग आप लोग को दिखाने वाले सरोवर। और फिर सरोवर का कुछ रहस्यमयी बातें हैं, जैसा कि उसमें हर प्रकार का बीमारियां भी सही हो जाती है, प्लस जो भी पाप तुमने करा है ना वो सारा उसमें धुल जाता है, ऐसा बोलते हैं लोग। और फिर यहाँ का इतिहास भी कुछ ऐसा है, तो चलो दिखाते हैं गाइस। सो फाइनली गाइस यहाँ से जा रहा है अभी अपन लोग सरोवर की ओर, बट सरोवर से पहले आप लोग को कुछ स्पेशल सा व्यू मैं दिखाऊंगा जो कि कल रात में मैं आपको नहीं दिखा पाया था, तो आज मैं सुबह दिखाऊंगा। और गाइस ये डॉगी को देखो, ये कल भी मेरे पीछे ना काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से मेरे साथ घुल मिल रहा था, और फिर अभी भी देखो ना सीन काफ़ी सही था। तो चलो अभी दिखाते गाइस आपको कुछ नज़ारा दिखाते, बट उससे पहले आप लोगों को पहले मैं बहती हुई यहाँ की नदियाँ दिखाते गाइस। नदी नहीं बोल सकते हो बट हाँ जो बर्फ़ पिघल के पानी बनती है ना उसको बहती हुई दिखाते गाइस। सुबह का व्यू काफ़ी सही होता है, ये देखो एक तरफ गर्म तो एक तरफ ठंडा है। तो चलो अभी आप लोग को मैं कुछ नज़ारा दिखाता हूँ। ये देखो गाइस, मतलब खुद में एक ना स्पेशल वाला इफेक्ट इसमें लगता है भाई, काफ़ी अच्छा। वो तौस है जो कि काफ़ी ज़्यादा दूर है यहाँ से आठ से नौ किलोमीटर, जो कि वहाँ पे हमेशा से तीन से माइनस तीन माइनस चार डिग्री सेल्सियस होती है। तो वहाँ पे झेलना काफ़ी ज़्यादा बहुत खुद में एक भाई मतलब बोलते हैं ना एडवेंचर टाइप का ट्रिप होता है। तो वो भी आप वो भी हम लोग करेंगे, बट उससे पहले आप लोग को गुरुद्वारा की ओर अंदर लेके चलते हैं, गुरुद्वारा गुरुद्वारा में। और फिर अभी आप लोगों को पहले सर, सरोवर दिखाते हैं। और फिर सरोवर का कुछ रहस्य काफ़ी अलग है, जैसा कि बोल सकते हो गाइज कि ग्यारह हज़ार साल मतलब शंकर भगवान और पार्वती माता ने यहाँ पे रहा था। और फिर पार्वती माता करीब वहाँ का बैनर में से लिखा हुआ, मैं उसका फ़ोटो भी डाल दूंगा, आप लोग देख लेना, लेकिन मैं आप लोगों को कहानी बता देता हूँ। तो करीब बहुत साल पहले शंकर भगवान और पार्वती माता ने ग्यारह हज़ार साल तक यहाँ पे तपस्या किए थे, मतलब रहे थे और तपस्या भी किए थे। तो उस दौरान पार्वती माता कहीं नहाने या फिर कहीं कुछ करने जा रहे होंगे तो उनका एक मणि गिर जाता है। तो चलो ये बातें बताएंगे, अभी पहले देख लो सरोवर गाइस। ये गाइस मतलब सरोवर का काफ़ी अच्छा सीन है। और फिर इस सरोवर में ना भाई ज़्यादा देर स्नान करना नहीं होता, नहीं तो तुम्हें चक्कर आने की संभावना हो सकती है, क्योंकि पानी गर्म होती है और गर्म पानी के कारण तुम्हारा जो भी ब्लड होगा ना, जो नॉर्मल टेम्परेचर में होता है ना, उससे कहीं ज़्यादा पतला हो जाता है ब्लड, इसी कारण चक्कर आती है। तो सरोवर में ज़्यादा ना नहाए, नहाए भी तो सर ज़्यादा ना डुबाएं इसमें। सो फाइनली गाइस अभी अपन लोग प्रसाद ले रहे हैं, नहा धो लिए अपन लोग, अभी प्रसाद ले रहे हैं और फिर अभी अपन लोग नीचे जाएंगे पूजा करने के लिए। सो फाइनली गाइस ये देखो अपन लोग नीचे जा रहे हैं पूजा करने के लिए और सामने एक साइड वो नंदी दिख रहा है ना, चलो पहले घंटा मार लो यार, चलो सही है। सामने एक साइड वो नंदी भगवान दिख रहा है ना, उनको कान में जो भी मनोकामना होती है ना, वो कान में बोलोगे ना तो वो पूरा होती है। सब सारे लोग बोलते हैं और फिर सारे लोग बोलते हैं तो मानना तो पड़ेगा ना, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे लोग हैं और फिर बहुत सारे लोग अपना विश पूरा करते हैं भाई, मतलब मांगते हैं भगवान से और बहुत सारे लोग का विश भी पूरा हुआ है। तो गाइस देख लो ये सामने है नंदी भगवान। और फिर यहाँ पे गाइस देख लो गुरुद्वारा है ना, उसका खाना पक रहा है, मतलब बोले तो चावल वहाँ पे पकता है और फिर यहाँ पे कुछ देते हैं बनाने के लिए। और फिर इस तरफ भी खौलता हुआ पानी, इसमें हाथ गलती से भी मत डालना, नहीं तो भाई जल जाएगी हाथ। तो चलो मैं इसका इतिहास आप लोगों को बता देता हूँ। तो इसका इतिहास ये है कि भाई पार्वती माता का एक मणि गिर जाता है नीचे, तो बहुत बहुत टाइम तक ढूंढते बट मिलता नहीं है। तो फाइनली शंकर भगवान को गुस्सा आती है और फिर गुस्सा के कारण उनका तीसरा आँख खुल जाता है, जिससे भाई नैना देवी प्रकट होते हैं। और फिर नैना देवी जाते हैं पाताल लोक में और नागराज को बोलते हैं। फिर नागराज अपना एक फुफकार मारते हैं ना, तो बहुत सारी मणियाँ आती है। तो उस मणि में एक मणि पार्वती माता रख के श्राप दे देते हैं कि सारे पत्थर बन जाएंगे। तो इसी का ये है गाइस गर्म पानी खोलता हुआ।
सो फाइनली गाइस ये देखो पार्वती कुंड इसको बोलते हैं लोग। इसमें कोई नहाता धोता नहीं है, क्योंकि यहाँ पे पार्वती माता ऐसा बोला जाता है कि यहाँ पे नहाए थे भाई, तो उसमें नहाना किसी की बस की बात नहीं है, तो इसमें कोई नहाते नहीं है। और फिर ये मंदिर कुछ काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे अंदर जाओगे तो तुम्हें प्रसाद मिलेंगे और भी काफ़ी कुछ। और यहाँ पे मैं खड़ा हूँ, यहाँ पे गाइस इतना गर्म है ना, इतना गर्म है ना कि तुम सोच नहीं सकते, मेरा पाँव जल रहा है पूरा, मतलब इतना ठंडा जगह पे ना यहाँ पे इतना गर्म है, तो तुम खुद सोच सकते हो भाई क्या सीन है यहाँ पे। तो चलो अभी सो फाइनली गाइस यहाँ पे देखो चावल बना रही है मम्मी। एक पैकेट होता है ना, उसमें चावल होती है, फिर एक में चना होती है, और फिर ये गुरुद्वारा का आलू पक रहा है, मतलब सीज रहा है यहाँ पे, वाइल्ड हो रहा है। और फिर साइड में ये चावल है गुरुद्वारा का, जिसको सारे लोग लंगर में खाते हैं, तो यहीं से चावल बन के जाती है और फिर ऊपर सब्जियाँ बनती है। तो फाइनली गाइस ये देखो शंकर जी का, जो जब इन्होंने गुस्सा आया था ना शंकर भगवान का, तो बीच से त्रिनेत्र खुला था और वहां से नैना देवी का प्रकट हुआ था, उस टाइम का ये सीन है। तो भाई काफ़ी उस टाइम काफ़ी अच्छा था। और फिर ऐसा कहा जाता है कि अर्जुन जो है ना, उनको महाभारत में लड़ाई से पहले एक बार शंकर जी का दर्शन हुआ था यहाँ पे, जो कि ऋषि के रूप में आए थे। यहाँ पे दोनों का बीच सामना हुआ था, तो अंततः उनको पता चला था कि शंकर भगवान ये हैं। तो फिर सारा क्या क्या हुआ ये मेरे को नहीं पता, लेकिन फिर यहाँ पे शंकर भगवान ने उनको आशीर्वाद दिया था। और फिर काफ़ी सारा ऋषि लोग भी यहाँ पे हैं, और फिर नैना देवी का एक मंदिर भी है, तो आसपास में ये मणिकर्ण मंदिर वहाँ पे नाम है, मणिकर्ण जगह का नाम है, और वहाँ पे एक मंदिर है, उनका रथ भी वहाँ पे अभी तक विराजमान है गाइस। सो फाइनली देखो यार, ये देखो सही है, मतलब माहौल काफ़ी अच्छा है। देखो पूरा हिमाचल प्रदेश में ना सारे जगह तुम्हें गर्मी ही गर्मी मिलेगी, लेकिन यहाँ एक लौता ऐसा जगह है जहाँ पे सिर्फ तुम्हें ठंडी जगह ही, मतलब गर्म जगह ही मिलेगी, और सब सारे जगह ठंड है, लेकिन यहाँ पे तुम्हें गर्मी मिलेगी, क्योंकि भाई यहाँ पे शेषनाग का फुफकारा, मतलब समझ लो यार, ये देखो धारा देख रहे हो ना, तो ये शेषनाग ने यहीं पे फुफकारा मारा था, तो काफ़ी सारा मनिया आई थी। तो अब सारे लोग सारे पत्थर बन चुके, एक मनी जो कि पार्वती माता ने ले लिया था। तो चलो गाइस मैं आप लोगों को कुछ और भी यहाँ का इंटरेस्टिंग बातें बताता हूँ। जैसा कि भाई जैसे कि हम लोग कहीं तीर्थ यात्रा पे जाते हैं ना, तो वहाँ का गंगा जल लेके आते हैं, गंगा जी का पानी, तो यहाँ का पानी कुछ अलग है गाइस, तो अभी मैं दिखाता हूँ। सो फाइनली गाइस हम लोगों ने पानी ले लिया। जैसा कि तुम लोग यार जैसे गंगा जी में नहाने जाते हैं ना सारे लोग, तो गंगा जल लेके जाते हैं, वैसे ही जो भी यहाँ पे आते हैं ना मणिकर्ण मंदिर कसोल में, वो यहाँ का पानी लेके जाते हैं, क्योंकि यहाँ का पानी शुद्ध माना जाता है। और फिर पानी को लेके जाने के बाद गाइस ये सारा कुछ पढ़ लो, अगर नहीं पढ़े हो तो गाइस ये नहीं दिख रहा अच्छा से, तो मैं जा रहा हूँ आप लोग को इंग्लिश वाला दिखाता हूँ। इंग्लिश अगर आप लोग को नहीं आती तो ट्रांसलेट करके पढ़ लेना गाइज, बट मैं दिखाना चाहता हूँ गाइज, देख लो अच्छे से। ये दिख नहीं रहा ना, ये सामने की साइड कुछ काम हो रही है इसी कारण से।
तो मैं आप लोग को इंग्लिश वाला दिखा देता हूँ, फिलहाल हिंदी में तो उतना है नहीं कुछ, तो चलो इंग्लिश में अभी यहाँ पे कोई नहीं, आराम से पढ़ सकते हो इसको। अगर समझ में ना आए ना तो भाई गूगल ट्रांसलेट कर लेना और फिर एक एक सेंटेंस डालोगे ना तो वहाँ पे शो कर जाएगा। तो यही कुछ है। और फिर मैंने जो जो बताया वही सारा कुछ है, इसमें भी लिखा हुआ कि यहाँ का पानी का टेम्परेचर होता है अठासी डिग्री से चौरानवे डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर होता है। तो खुद तो सोचो गाइस मतलब कितना सेल्सियस होता है, अगर तुम हाथ डाल लोगे ना तो गाइस हाथ का क्या होगा ये तो मेरे को नहीं पता, लेकिन जो भी होगा बहुत गजब का हो जाएगा यार, तो ऐसा मत करना कभी। सो फाइनली गाइस हो चुका, अभी अपन लोग होटल खाली करके अब अपन लोग जा रहे हैं घर की ओर। तो ये देखो डॉग यार, ये मतलब ये क्या साधना कर रहा है क्या? और ये देखो शेर, ये हमारा शेर है गाइज, शेर की तरह एकदम सोता है, कुछ भी बोलो, काफी मस्त माहौल है गाइज। सो फाइनली गाइज अभी अपन लोग गुरुद्वारा से निकल रहे हैं और फिर सामने की साइड पार्किंग में मेरा कार वहीं पे टैक्सी अपना। तो अभी अपन लोग इससे निकलेंगे घर की ओर और फिर कुछ नज़ारा बीच बीच में आप लोग को दिखाएंगे। और फिर जैसा कि देख सकते हो यार, ये भी देख लो यार, जाते जाते एक बार और देख लो यार, काफ़ी अच्छा मस्त जगह है यार गुरुद्वारा। तो चलो अभी अपन लोग यहाँ से निकलते हैं। सो फाइनली गाइस आते आते बीच रास्ते में देखे ना यार, कोई चट्टान गिर गया था यहाँ से, ऊपर से नीचे की ओर चट्टान गिरा, उसके कारण गाइज रोड का वो हाल हो चुका है ना, जैसा कि देख लो यार रोड का क्या हाल हुआ है। बोले तो वन लेन रोड बन चुका है, जैसा कि टू लेन था ना, एक साइड से जाओ तो एक साइड से आओ, तो एक लेन बचा हुआ है, एक लेन पूरा का पूरा खत्म हो चुका है गाइज। तो इसी कारण से यहाँ पे सारे लोग को रोक दिया गया है। जैसा कि देख लो यार सामने के साइड भी काफ़ी सारी गाड़ियाँ रुकी हुई है और फिर यहाँ पे बुलडोजर से काम किया जा रहा है, मतलब इसको सही किया जा रहा है, कुछ कुछ हद तक तो इसको मजबूत कर दिया जाएगा, बाकी का काम जो भी होगा वो रात में किया जाएगा ताकि वहाँ पे उस टाइम कोई ना क्रॉस कर पाए, उस टाइम ये सारी कामें होंगी। तो अभी फ़िलहाल जितना हो सकता है उतना ये लोग सही कर देंगे रोड को, ताकि हम लोग आराम से मतलब आसपास हो सके। तो गाइज यहाँ का व्यू भी देख लो यार, काफ़ी सही व्यू है, मतलब ऊपर से चट्टान गिरना, मतलब सोच लो गाइज क्या सीन हुआ होगा। रोड पूरा आधा का आधा खत्म ही कर दिया यार, क्योंकि आने वक्त ना ऐसा नहीं था, बट जाने वक्त पूरा आधा रोड ही खत्म है। और फिर व्यू देख रहे हो, ये देखो कहाँ कहाँ लोग घर बना के रहते हैं गाइज, मेरे को पता ही नहीं चल रहा है। बट हाँ ऐसा जगह रहना भी चाहिए यार, क्योंकि देखो ऐसा जगह तुम रहोगे ना तो तुम्हें नेचर नेचर का ना सारा चीज़ तुम्हें मिलेगा, जो चीज़ तुम कहीं और रह के नहीं मिल पाएगा ना वो सारा कुछ मिलेगा। तो ये हमारा गाड़ी रोड बन के रेडी हो चुका और अभी हम लोग जाने का तैयारी कर रहे हैं गाइस। सो फाइनली गाइस ये देखो यहाँ का व्यू कुछ अलग ही लग रहा है। देखो उतना मैंने आया ना, सब जगह का व्यू काफ़ी अच्छा लग रहा था, लेकिन यहाँ का जो व्यू है ना मेरे को काफ़ी तगड़ा लग रहा है, क्योंकि देखो यहाँ का घर का रहने का स्टाइल है ना, रहन सहन है ना लोगों का, ये देखो किस तरीके से बस्ती बना चुके हैं ना इस पहाड़ पे, वो तुम लोग खुद देख लो। और सारी जगह भी ऐसा है, बट कुछ ये मेरे को ज़्यादा स्पेशल लगा। कुछ कुछ ऐसा है ना गाइस, मतलब पूरा चट्टान पे ना सिर्फ एक सिंगल घर रहेगा, तो सोचो वो लोग कैसे नीचे आते होंगे, इधर उधर जाते होंगे। तो फाइनली गाइस अभी अपन लोग मार्केट सामने एक साइड आ गया अचानक से, और फिर ये देखो गाइस यहाँ का व्यू काफ़ी सही लग रहा है अभी।
देख रहे हो ना गाइज, मतलब व्यू काफ़ी सही है। तो चलो कोई बात नहीं यार, अब अपन लोग वीडियो को करते हैं स्किप थोड़ा सा गाइज। सो फाइनली गाइज ये नेचर मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा गाइज, अब तक का मेरे को सबसे अच्छा व्यू ये लगा। सो, चलो इसी व्यू से अपन लोग ब्लॉग को करते हैं एंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग के अंदर। तब तक के लिए bye bye, good bye, take care, अपना ख्याल रखना, अपने मम्मी पापा का ख्याल रखना। So bye bye guys.